बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ Twisted Hijab Cap, इसे ट्विस्टेड टर्बन भी कहते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के बटन को भी क्लिक करिए ताकि मेरा हर नया आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत जल्दी बनने वाली cap है ये। इस cap को बनाने के लिए आपको स्ट्रेचेबल कपड़े की ज़रूरत है। किसी भी आप पुराने कपड़े से भी बना सकते हैं, आप चाहें तो टी शर्ट का कपड़ा भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए पहले से ही कपड़े को कटिंग करके रख दिया है। दो हिस्से मैंने कपड़े को कट किया। अगर आपके पास बड़ा कपड़ा है तो आप उसमें से डायरेक्ट एक बड़ी पीस कट कर सकते हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पे कितने साइज़ का कपड़ा कट करके रखा है। तो यहाँ पे देखिए चौड़ाई मैंने फोर्टीन इंच ली है और इसकी जो लंबाई है हम यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी थ्री इंच लेंगे। अगर आपके पास बड़ा कपड़ा है तो आप फोर्टी सिक्स इंच का लंबाई में कपड़ा इस तरह से कट करके रख लीजिए। तो मैंने यहाँ पे दो पीस कट की है सेम साइज़ की। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस कपड़े को हमें पलट लेना है इस तरह, यानी इस तरह हम उल्टी तरफ करने के बाद में सीधी Silai इस पर लगा देंगे। सेम इसी तरह से जो दूसरी पीस हमारे पास है उसे भी हमें इसी तरह Silai लगा के रखनी है। तो बिल्कुल किनारे पर से हम एक Silai लगा देंगे यहाँ पे। इस cap को जो है वह आप बहुत ही कम टाइम में बना सकते हैं और जिस साइज़ की भी आप चाहें, अगर छोटी साइज़ की बनाना चाहें तो वो भी आप बना सकते हैं। लेकिन आज जो मैं आपको बता रही हूँ ये बड़ी साइज़ की cap है जो कि हम अपने नकाब के अंदर भी आराम से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक हिस्से पे Silai लगा दी है, दूसरे हिस्से पर भी हम इसी तरह से बिल्कुल सीधी Silai लगा देंगे। तो दोनों कपड़े पे Silai लगाने के बाद में आपको इस तरह से टर्न कर लेना है। तो इसे हम देखिए इस तरह से सीधा कर लेंगे और Silai वाला हिस्सा हमें बीच में रखना है, बिल्कुल इस तरह से। दूसरे हिस्से को भी हम इसी तरह से सीधा करके रख लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों हिस्से को देखिए सीधा कर लिया है और Silai वाला हिस्सा हम बीच में ही रखेंगे। उसके बाद में हमें कपड़े को इस तरह से फ़ोल्ड करना है। तो एक हिस्से को हम इस तरह से हाफ फोल्ड करेंगे पहले, उसके बाद बिल्कुल सेंटर से ही हम सुई धागा लेके यहाँ पे Silai लगाएंगे। देखिए मैंने यहाँ पे सुई ली है, तो हम एक सिरे से यहाँ से सिलना स्टार्ट करेंगे। पहले यहाँ पे हम जो है बड़ा बड़ा टाका लगा रहे हैं। तो जिस तरह से हम गैदर्स करते हैं कपड़े को बिल्कुल उसी तरह से हम करेंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट मशीन से भी इस तरह से बड़ा टाका लगा के धागा खींच सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम हाथ से ही Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें अच्छी तरह से Silai लगा के इसे पक्का कर लेना है।
तो हमारे एक कपड़े पे देखिए Silai लग चुकी है, इसे मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। तो ये इस तरह से दिखाई देगा। अब दूसरे हिस्से को भी हमें बिल्कुल इसी तरह से हाफ़ करना है। पहले हाफ़ करने के बाद में इस पॉइंट से हम इसे जॉइंट करेंगे, यानी हमने जो पहले वाले हिस्से पे Silai लगाई थी, हमने सुई बिल्कुल नहीं निकाली उसके अंदर से, साथ में हमने देखिए उसमें जॉइंट कर दिया है। उसके बाद में वहीं से ही हम बड़ा टाका लेना स्टार्ट कर देंगे। तो बिल्कुल किनारे तक हम आ जाएंगे और उसके बाद हमें धागे को खींचना है। खींचने के बाद में सेम उसी तरह से हम इसे इसके अंदर मिला के टाइट कर देंगे। अगर आप मशीन से कर रहे हो तो दोनों को आपको एक साथ में जॉइंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिला के पक्का कर देंगे। उसके बाद में धागे को हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों हिस्से को देखिए इस तरह से जॉइंट कर लिया है। तो इस तरह से देखिए क्रॉस की तरह ये बनना चाहिए। तो उसके बाद में आपको इस हिस्से को इस तरफ लेके आना है और यहाँ वाले हिस्से को हम यहाँ कर देंगे, मतलब बिल्कुल उल्टा आपको करना है। तो इस तरह हम क्रॉस में इसे रखेंगे पहले। उसके बाद में ये दोनों सिरे को आपको पकड़ना है और इसे हम बराबर कर देंगे। यहाँ पर भी हमें इसी तरह से करना है। तो इस चीज़ को आपको बहुत ही ध्यान से करना होगा। उसके बाद में ये जो सामने वाले तरफ का हिस्सा है, यहाँ पे हम पिन लगा देते हैं क्योंकि यहाँ पे हमें जो है Silai लगानी है। सेम इसी तरह हम इस हिस्से में भी पिन लगा देंगे। जब आप इस तरह से टर्न करें और पिन लगाएं तो बहुत ही ध्यान से आपको करना होगा। तो इसे देखिए मैंने पिन लगा दिया है और उसके बाद में हम यहाँ पे जो है Silai लगाएंगे। Silai बिल्कुल हमें किनारी तक ही लगाना है, जहाँ पे हमने जो है सुई धागे Silai की थी वहाँ तक। उसके बाद में हम जो है देखिए इस तरह से खोल देंगे इसे। इसे मैं बताती हूँ आपको। ये हिस्सा जो हमारा बीच का है, यहाँ पर भी हमें Silai लगानी होगी और उसके बाद में ये जो सामने वाला हिस्सा है वो हमारे चेहरे का हिस्सा हो जाएगा। तो आपको Silai देखिए इस तरह से लगानी है। इसे आप पलट देंगे। उसके बाद में यहाँ पर भी हम पिन लगा देंगे। तो बिल्कुल किनारे पर यहाँ पे ज़रा भी आपको गैप नहीं छोड़ना है जब आप मशीन से Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पिन लगा दिया है। तो तीन हिस्से पे आपको इसके अंदर Silai लगानी होती है और एक हिस्सा इसके अंदर आपको छोड़ना होता है फेस के लिए। तो पहले हम तीन हिस्से पे इस cap में Silai लगाएंगे और जब हमारे तीनों हिस्से पे अच्छी तरह से Silai हो जाएगी, ये हिस्सा देखिए खुला रहना चाहिए, इसे बिल्कुल बंद नहीं करना है आपको। उसके बाद में लास्ट में हमें ये इस किनारे पर Silai लगानी है, तो ये हम बाद में करेंगे। और जब हमें यहाँ पे Silai लगानी होगी तो पहले हम यहाँ पे इस तरह से पिन लगा देंगे, उसके बाद में हम Silai करेंगे। लेकिन अभी हम जो है सबसे पहले हम साइड साइड की Silai लगाएंगे, इसलिए मैंने ये पिन निकाल दी है। तो मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगी ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए किस तरह से हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। तो देखिए ये हिस्सा बिल्कुल आपको बंद करना है Silai करने के बाद। तो देखिए मैंने यहाँ पे फैला के रख दिया ताकि आपकी समझ में आ जाए। तीनों हिस्से पे हमें Silai लगा देना है। तो यहाँ हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं Silai लगाना और जहाँ पे हमने गैदर्स डाली है सुई धागे से, वहाँ तक हमें अच्छी तरह से इसके अंदर Silai लगा लेना है।
तो एक हिस्से पे देखिए Silai हो चुकी है। सेम इसी तरह से दूसरे हिस्से पर भी हम Silai करेंगे। यहाँ पे जो हमने पहले पिन लगाई है वो निकाल देते हैं। उसके बाद में इसे बिल्कुल बराबर रखते हुए हम Silai लगाएंगे। तो और भी hijab Inner Cap की वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप ज़रूर देखिएगा। अलग-अलग तरह की hijab cap मैंने बनाना सिखाया है, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिए। जो भी मैं hijab cap आपको सिखाती हूँ, अगर आप बनाते हैं मेरी वीडियो को देखने के बाद तो उसकी फ़ोटो आप मुझे ज़रूर सेंड करिएगा इंस्टाग्राम पे, मैं इंशाल्लाह अपनी वीडियो में आप ज़रूर दिखाऊंगी। उसके बाद में देखिए मैंने यहाँ पे Silai लगाया है। अब ये जो, अ, हमारा यहाँ पे गैदर्स वाला हिस्सा है, यहाँ पे मैंने देखिए बहुत ही ज़्यादा संभाल के Silai लगाई ताकि अंदर ज़रा भी गैप ना रहे। अब यहाँ पे हमारी जो है तीनों हिस्से पे Silai हो चुकी है। अब हमें लास्ट में यहाँ पे बिल्कुल साइड में Silai लगाना है। ये साइड वाला हिस्सा जो है हमारी cap का पीछे वाला हिस्सा रहता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे इस पे Silai लगा देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे बड़े-बड़े साथ में प्लेट्स भी बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे पहले सादी Silai लगाएंगे। उसके बाद में इस हिस्से पे हमें गैदर्स डालनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने Silai इस पे लगा दी है। तो ये देखिए खुला वाला हिस्सा हो गया फेस का, और जो हमने Silai लगाई ये हमारा बैक वाला हिस्सा हो गया हमारी cap का। और यहाँ पे हमें जो है वो गैदर्स डालनी है, जो हम सुई धागे से ही डालेंगे। तो यहाँ पे हम पहले इसे इस तरह से रख लेते हैं, हम सुई ले लेंगे और उसके बाद में यहाँ से हम, अ, बड़ा-बड़ा टाका लगाना स्टार्ट कर देंगे हमारी cap के ऊपर। यहाँ पर भी आप चाहें तो मशीन से बड़ा टाका ले सकते हैं। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा नज़दीक नज़दीक आपको नहीं करना है, थोड़ा दूर दूर ही हम करेंगे। और गैदर्स को बहुत ज़्यादा हमें, अ, छोटा सा नहीं बनाना है, थोड़ा हम बड़ा ही रखेंगे ताकि सर के ऊपर ही वो अच्छा भी लगे। अगर हम बहुत ज़्यादा करीब कर देंगे तो ये cap जो है वो आपकी टाइट हो जाएगी। तो यहाँ पे बस हम इतना ही रखेंगे। उसके बाद में यहाँ से धागे को हम पक्का करके तोड़ देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी cap बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब मैं इसे देखिए टॉप को टर्न करके दिखा रही हूँ। ये जो हमने, अ, सुई धागे से बड़ा बड़ा टाका दिया था उसकी वजह से ये खूबसूरत लग रहा पीछे का हिस्सा, और ये आगे की तरफ हमारी जो cap में नॉट बनी हुई, इसे मैं डमी को पहना के आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए आपको बिल्कुल इस तरह से पहनना है, बहुत ही आसान है। और पहनने के बाद में किस तरह से दिखती है आप इसके ऊपर देख लीजिए। देखिए माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है और जो हमारी cap के आगे की नॉट बनी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो इस cap को देखिए हमने बहुत ज़्यादा आसान तरीके से बनाया है। और ये पीछे वाला हिस्सा आप देख सकते हैं जो हमने गैदर्स डाला था, तो इसकी वजह से ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। अगर आप छोटा कर देते तो ये cap टाइट हो जाती। तो इस हिस्से को अगर आपको गैदर्स नहीं डालनी तो भी आप इसी तरह से भी पहन सकते हैं। अगर आपको जुड़ा वगैरह उसके अंदर कवर करना है तो भी आराम से हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।